कमलकक्ड़ी, nadru, लोटस स्टेम या फिर Beh, ये सारे नामों से सब्ज़ी को जाना जाता है, जो कि बहुत ही फ़ायदेमंद होती है। और बाकी अगर कोई नाम मुझे नहीं पता है आपकी लैंग्वेज वाला तो तो प्लीज़ कमेंट करके मुझे ज़रूर बताएँ। अच्छा लगता है आप लोग नए नए नाम के बारे में बताते हैं। तो इसको जब दोनों किनारे इसके बंद हो तभी वो लेना चाहिए। उससे क्या होता है, इसके अंदर मिट्टी नहीं भरी होती। ये जो होल्स होते हैं इसके अंदर मिट्टी भर जाती है, जिसको साफ़ करना फिर बहुत मुश्किल हो जाता है। तो इस तरह से हम इसको छील लेंगे, क्योंकि ऊपर वाला छिलका बहुत सख्त होता है और इसको इस तरह से छिलनी से ही छीलना बेहतर रहता है। अब सभी साफ़ कर लिए मैंने और थोड़े बड़े टुकड़ों में काटा है। तो पहले तो मैंने इसको रनिंग वाटर से धो लिया था, अब इसको बॉल में डाल करके भी अच्छे से वॉश कर लूँगी। तकरीबन एक से डेढ़ इंच का टुकड़ा काटा है। अब लेंगे कुकर कुकर में दो बड़े चम्मच तेल डाल देंगे। तेल को गर्म करेंगे, डालेंगे आधा चम्मच ज़ीरा, दो पत्ते, एक छोटा टुकड़ा दालचीनी का, तीन हरी इलायची, एक मोटी इलायची, इसके मुंह खोल दिए हैं, दो लौंगे हैं और थोड़ी सी काली मिर्चें और साथ में कमलकक्ड़ी को डाल करके इसको फ्राई करेंगे जब तक कि एक हल्की सी गोल्डन लेयर इसके ऊपर ना आ जाए। तो आज की कमलकक्ड़ी की रेसिपी कश्मीर कश्मीरी Yakhni से इंस्पायर्ड है और ये वहाँ की बहुत ही पॉपुलर रेसिपी है, लेकिन मैं अपने स्टाइल में बनाऊँगी तो थोड़े बहुत चेंजेस आप ज़रूर देखेंगे इसमें। तो अब अच्छे से ये फ्राई हो गया, अब इसमें नमक डाल देंगे। तो तीन चौथाई चम्मच मैंने नमक डाला है, एक चम्मच सौंफ का पाउडर, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट इंग्रेडिएंट होता है कश्मीरी क्विजीन का। साथ में ginger powder one four teaspoon, white pepper powder डाला है मैंने स्पाइस लेवल को बढ़ाने के लिए, आधा चम्मच क्यूमिन पाउडर मतलब ज़ीरा पाउडर आधा चम्मच, और सिनेमन पाउडर मतलब दालचीनी पाउडर के दो पिंच, और कश्मीरी लाल मिर्च। Yakhni में जनरली मिर्च नहीं पड़ती है, पर मैंने डाल दी है क्योंकि थोड़ा सा कलर आ जाएगा तो अच्छा लगेगा। अब इन मसालों को धीमी आंच पर थोड़ी सी देर भूनेंगे और अब डाल देंगे इसमें एक चौथाई कप पानी और इसको गलाएंगे। तो मैं झटपट से बन जाए ये रेसिपी इसलिए कुकर का इस्तेमाल कर रही हूँ। आप चाहें तो कढ़ाई में भी या किसी और खुले पैन में भी बना सकते हैं, पर क्योंकि इनको गलने में टाइम लगता है इसलिए मैंने इसमें विसिल लगा दी। तो हाई फ्लेम पर दो विसिल ले लेंगे, मतलब दो सीटियाँ आने देंगे और उसके बाद इसको अपने आप ठंडा होने देंगे। यहाँ पर मेरे पास हैं आठ दस काजू, और काजू का थोड़ा सा पानी डाल करके हम एकदम बिल्कुल बारीक सा महीन पेस्ट तैयार कर लेंगे। काजू ऑप्शनल है, नहीं पसंद करते हैं तो ना भी डालें, पर ये डाला जाता है और पर ज़रूरी इम्पॉर्टेंट भी नहीं है। तो ये देखिए एकदम बारीक सा पेस्ट तैयार हो गया है। अब मैं इसी जार में आधा कप के करीब दही डाल रही हूँ और इसको भी इसके साथ हम मिक्स कर लेंगे। तो जब भी कभी आप दही को मिक्सी में चलाएं तो सिर्फ पल्सेस में चलाएं, मतलब चलाएं और बंद करें, चलाएं बंद करें। इससे इसका मक्खन सेपरेट नहीं होगा और सही बिल्कुल हमारा पेस्ट तैयार होगा।
अब यहाँ पर कुकर थोड़ा ठंडा हुआ था। अब यहाँ पर चलिए इसकी कंडीशन चेक कर लेते हैं, nadru गले हैं या नहीं। तो ये इनमें थोड़ा सा क्रंच बचना चाहिए, मतलब बिल्कुल सॉफ्ट नहीं करना होता है इनको। और अब इसी टाइम पे इसमें बिना गैस को ऑन किए ये काजू और दही वाला पेस्ट डाल देंगे। इससे होगा ये कि दही हमारा फटेगा नहीं और इसमें टेम्परेचर भी मेंटेन हो जाएगा। और ये देखिए अभी क्योंकि हल्का गर्म तो है ही है कुकर, तो चलाते जाएंगे और इसके साथ ही इसमें डाल देंगे थोड़ा सा गरम मसाला ऊपर से। और अब स्विच ऑन करेंगे, यानी कि गैस जलाएंगे और थोड़ा से पानी के साथ इसको तब तक चलाते हुए पकाएंगे जब तक इसमें बॉयल आना ना शुरू हो जाए। ऐसा करने से दही हमारा बिल्कुल भी फटेगा नहीं और क्रीमी टेक्सचर रहेगा ग्रेवी का। अब ऊपर से थोड़ा सा इसमें ये जो पुदीना होता है ना, सूखा हुआ पुदीना, उसको डाल देंगे। गैस को बंद करेंगे और ये तैयार हो गई है nadru Yakhni मेरे स्टाइल में। कश्मीर में तो ये राइस के साथ, प्लेन राइस के साथ खाई जाती है। आप चाहें तो रोटी के साथ भी खाएं, बहुत ही हेल्दी होती है। अगर आप अब इसके हेल्थ बेनिफिट की बात करें तो ये डायबिटीज़, ब्लड प्रेशर और किडनी पेशेंट सब के लिए बहुत फ़ायदेमंद होती है। और भी इससे बहुत सारे विटामिन्स होते हैं, तो अगर आप गूगल करेंगे तो आपको इसके बेनिफिट्स के बारे में पता चल जाएगा। तो इस सीज़न ज़रूर एंजॉय करें और कंज्यूम करें nadru की सब्ज़ी। और उम्मीद करती हूँ आपको ये रेसिपी पसंद आई होगी। Thank you so much.